हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे Modern History और INDIAN POLITY का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Montagu Chelmsford Reforms. Montagu Chelmsford Reforms को हम government of India act 1919 के नाम से भी जानते हैं और जिस तरह हमने बाकी सारे चार्टर एक्ट्स और इंडियन काउंसिल एक्ट्स को समझा, government of India act 1919 को भी हम छः मेन हेडिंग से समझेंगे। Background, control of government of India, administration, central legislature, provincial legislature और लास्ट में हम इस एक्ट का असेसमेंट करेंगे। स्टार्ट करते हैं बैकग्राउंड से। यहाँ पर हम ये समझेंगे कि जब government of India act 1919 पास हुआ था तो उसके पास होने से पहले के कुछ सालों में कौन-कौन सी मेजर घटनाएं हुई थी, क्योंकि उन घटनाओं का प्रभाव government of India act 1919 पर ज़रूर पड़ा होगा। और इस तरह हम उन घटनाओं और government of India act 1919 के प्रोविजंस को आसानी से रिलेट कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हुआ क्या कि 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू हो गया और ये वर्ल्ड वार 1914 से 1918 तक चला और इस दौरान इंडियंस ने ब्रिटेन को हर तरह से सपोर्ट किया और इस सपोर्ट के बदले इंडियंस ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जब वर्ल्ड वार ख़त्म हो जाएगा तो ब्रिटिश गवर्नमेंट इंडिया के लोगों की डिमांड्स को एक्सेप्ट कर लेगी। बट इंडिया के लोगों की डिमांड्स क्या होंगी ये डिसाइड हुआ 1916 में, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने जॉइंट सेशन किया। इसी जॉइंट सेशन में लखनऊ पैक्ट साइन हुआ था। इस पैक्ट में इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने मिलकर ये डिसाइड किया था कि उन्हें ब्रिटिश गवर्नमेंट से क्या चाहिए। तो लखनऊ पैक्ट साइन हो गया और इसके अगले ही साल, साल 1917 में नए secretary of state Edwin Montagu ने ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक डिक्लेरेशन दिया, जिसे अगस्त डिक्लेरेशन या फिर मोंटेगू डिक्लेरेशन भी कहा जाता है। इस डिक्लेरेशन में मोंटेगू ने कहा कि अब इंडिया के लिए ब्रिटिश पॉलिसीज़ का गोल होगा gradual realisation of responsible government. इस डिक्लेरेशन को ब्रीफली समझने की कोशिश करते हैं। देखो, अगस्त डिक्लेरेशन से पहले ब्रिटिश पॉलिसी थी कि इंडियन लॉ मेकिंग में इंडियंस का पार्टिसिपेशन बढ़ाना, और अब मोंटेगू जो है वो एक स्टेप आगे बढ़कर ये कह रहे हैं कि ये इस दिशा में काम करेंगे कि आने वाले समय में भारत में भारत की जनता द्वारा चुनी हुई सरकार बने। तो ये डिक्लेरेशन हुआ, उसके अगले ही साल फर्स्ट वर्ल्ड वार भी एंड हो गया और उसके नेक्स्ट ईयर आया government of India act 1919, जिसे हम Montagu Chelmsford Reforms भी कहते हैं। पहली बार किसी एक्ट में प्रियम्बल देखने को मिला। इसके प्रियम्बल में लिखा था कि इंडिया में रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट इस्टेब्लिश करना ब्रिटिश गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव है। यानी अगस्त डिक्लेरेशन को एक बार फिर से रीअफर्म किया गया था यहाँ पर। बट यहाँ पर यह भी लिखा था कि इंडिया जो है वो स्टिल ब्रिटिश एम्पायर का इंटीग्रल पार्ट रहेगा। मतलब लॉन्ग टर्म में ये भारत में भारत के लोगों की सरकार तो बनवाएंगे, बट ये जो सरकार बनेगी ये ब्रिटेन की पार्लियामेंट को ही रिपोर्ट करेगी। तो ये था बैकग्राउंड। अब देखते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंट्रोल किसके हाथ में था।
तो इंडियन गवर्नमेंट का कंट्रोल अभी भी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के ही हाथों में था, जो कि ब्रिटेन में रहते थे। वाइसरॉय की मदद से ये इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन को संभालते थे और क्योंकि उस समय वाइसरॉय थे चेम्सफोर्ड और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे मोंटेगू, इसीलिए government of India act 1919 को Montagu Chelmsford रिफॉर्म भी कहा जाता है। तो क्या government of India act 1919 में control of government of India से रिलेटेड कोई चेंजेस हुए? ये जानने से पहले हम ये देखेंगे कि लखनऊ पैक्ट में इससे रिलेटेड कोई डिमांड थी कि नहीं। देखो, लखनऊ पैक्ट में इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने ये आपत्ति जाहिर की थी कि भाई सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की सैलरी आप इंडियन फंड से क्यों देते हो? भाई सेक्रेटरी ऑफ स्टेट तो ब्रिटेन का कैबिनेट मिनिस्टर है, तो उसकी सैलरी तो कम से कम ब्रिटिश गवर्नमेंट को खुद देनी चाहिए। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कहा कि देखो भाई, ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है दो तरह के काम करता है, एक तो वो जो पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है और दूसरा काम है एजेंसी वर्क, जिसे आप कह सकते हो कि वो वर्क जो आज की डेट में कोई भी एम्बेसी करती है। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कहा कि हम इंडियन फंड से सैलरी इसलिए पे कर रहे हैं क्योंकि ये एजेंसी वर्क कर रहा है और एजेंसी वर्क कैबिनेट मिनिस्टर का काम थोड़ा ना है, और अगर आपको इससे दिक्कत है तो हम इसको चेंज कर देते हैं। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने government of India act 1919 में लंदन में एक नया ऑफिस क्रिएट किया जिसका नाम था हाई कमीशन ऑफ इंडिया, और अब जो एजेंसी वर्क था उसको हाई कमीशन ऑफ इंडिया में डाल दिया, जबकि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अब भी पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क करता रहेगा, यानी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और हाई कमीशन ऑफ इंडिया दोनों को सेपरेट कर दिया। इसके साथ साथ इन्होंने ये कहा कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की जो सैलरी है वो अब ब्रिटिश सरकार दे देगी, but high commission of India की सैलरी अभी भी इंडियन फंड से ही पे की जाएगी। तो देखा जाए तो लखनऊ पैक्ट की इस डिमांड को काफ़ी हद तक मान लिया गया। तो ये थे control in government of India में चेंजेस। अब देखते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन में कोई चेंजेस हुए कि नहीं, बट पहले देखते हैं कि इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 में क्या स्थिति थी। देखो, ये आपको पता है कि वाइसरॉय के पास ऑर्डिनेंस पावर पहले से थी, in fact Indian council act 1861 से। उसके अलावा एग्जीक्यूटिव काउंसिल में छः मेंबर्स थे जिनमें एक इंडियन अलाउड था। तो क्या government of India act 1919 में यहाँ कोई चेंजेस हुए? जी हाँ, यहाँ पर चेंजेस हुए। देखते हैं क्या क्या चेंजेस हुए। यहाँ जो मेजर चेंज था वो ये कि एग्जीक्यूटिव काउंसिल में अब एक नहीं बल्कि तीन इंडियंस अलाउड थे। हालांकि एग्जीक्यूटिव काउंसिल के टोटल मेंबर्स अभी भी छः ही थे। तो ये थे एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड चेंजेस। अब देखते हैं सेंट्रल लेजिस्लेचर में क्या क्या चेंजेस हुए, बट पहले देखते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 में क्या स्थिति थी। आप देख सकते हैं कि एक वाइसरॉय और छः एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर्स के अलावा कुछ एडिशनल मेंबर्स हुआ करते थे जिनकी संख्या मिनिमम 16 और मैक्सिमम 60 हो सकती थी। हालांकि स्टार्टिंग से ही इसको 60 ही रखा गया। इन एडिशनल मेंबर्स में कुछ ऑफिशियल्स होते थे और कुछ नॉन ऑफिशियल्स। ऑफिशियल्स मतलब वो लोग जो ब्रिटिश सिविल सर्विसेज या फिर मिलिट्री सर्विसेज में किसी पद पर काम कर रहे होते थे। ऑफिशियल्स को वाइसरॉय नॉमिनेट करता था और इनकी संख्या थी 28, जबकि नॉन ऑफिशियल्स 32 हुआ करते थे। और ये जो नॉन ऑफिशियल थे ये चार जगहों से आते थे। पाँच को वाइसरॉय नॉमिनेट करता था, तेरह स्पेशल इलेक्टोरेट के थ्रू, बारह प्रोविंशियल असेंबलीज से और दो आते थे कैलकाटा और बॉम्बे के चैम्बर ऑफ कॉमर्स से इलेक्ट होकर। एक बार देखते हैं कि सेंट्रल लेजिस्लेचर के मेंबर्स को लेकर लखनऊ पैक्ट में क्या क्या डिमांड्स थी। ओके, लखनऊ पैक्ट में कहा गया था कि एडिशनल मेंबर्स कम हैं, इन्हें बढ़ाकर 150 कर देना चाहिए, जिनमें कम से कम 75 जो है वो इंडियंस होने चाहिए और इन 75 के वन थर्ड मुस्लिम होने चाहिए। मतलब मतलब यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने मिलकर ये एग्री किया था कि मुस्लिम्स को वन थर्ड सीट्स यानी 25 सीट्स पर सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाना चाहिए। तो ये तो थी इंडियंस की डिमांड। चलिए आप देखते हैं कि government of India act 1919 में एक्चुअली में चेंजेस क्या क्या हुए। ओके, तो government of India act 1919 में सेंट्रल लेजिस्लेचर को बाइकैमरल कर दिया गया, यानी अब यहाँ पर दो हाउसेस बना दिए गए, लेजिस्लेटिव असेंबली और council of state. Legislative assembly को कहा गया लोअर हाउस और काउंसिल ऑफ स्टेट को कहा गया upper house. Actually government of India act 1919 में कोशिश ये की जा रही थी कि इंडिया में ब्रिटिश पार्लियामेंट के मॉडल पर लेजिस्लेचर को मोल्ड किया जाए। लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स की संख्या रखी गई 145 और काउंसिल ऑफ स्टेट के मेंबर्स की संख्या रखी गई 60। लखनऊ पैक्ट में तो बस 150 मेंबर्स की बात हुई थी और यहाँ पर 205 मेंबर्स कर दिए गए थे। तो देखा जाए तो लखनऊ पैक्ट की डिमांड को मान लिया गया था, बट लखनऊ पैक्ट में एक डिमांड और भी थी और वो डिमांड थी लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स की टर्म को पाँच साल के लिए लिया जाना चाहिए। तो यहाँ पर government of India act 1919 में काउंसिल ऑफ स्टेट के मेंबर्स की टर्म को पाँच साल भी कर दिया गया। तो लखनऊ पैक्ट की ये डिमांड भी मान ली गई। हालांकि लेजिस्लेटिव असेंबली में मेंबर्स की टर्म को तीन साल ही रखा गया। अब जो है हम इस बाइकैमरल स्ट्रक्चर को थोड़ा और डिटेल में देखते हैं। लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल ऑफ स्टेट, इन दोनों में कुछ मेंबर्स इलेक्ट होते थे और कुछ नॉमिनेटेड। लेजिस्लेटिव असेंबली में 41 नॉमिनेटेड और 104 इलेक्टेड मेंबर्स होते थे, जबकि काउंसिल ऑफ स्टेट में 33 इलेक्टेड होते थे और 27 नॉमिनेटेड। और लेजिस्लेटिव असेंबली में ये जो आप 41 नॉमिनेटेड मेंबर्स दिख रहे हो, इनमें भी कुछ ऑफिशियल्स थे और कुछ नॉन ऑफिशियल्स। और इसी तरह काउंसिल ऑफ स्टेट के नॉमिनेटेड मेंबर्स भी कुछ ऑफिशियल्स होते थे और कुछ नॉन ऑफिशियल। और अगर नंबर्स की बात करें तो लेजिस्लेटिव असेंबली में 15 नॉन ऑफिशियल्स और 26 मेंबर्स होते थे ऑफिशियल, जबकि काउंसिल ऑफ स्टेट में 10 नॉन ऑफिशियल और 17 नॉमिनेटेड ऑफिशियल्स थे। अब देखते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्टेड मेंबर्स को। ये आते थे छः जगहों से इलेक्ट होकर। 52 इलेक्ट होकर आते थे जनरल कॉन्स्टिट्यूएंसी से, 30 मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसी से और 9 सीट्स रिजर्व थी यूरोपियंस के लिए, 7 लैंडलॉर्ड्स के लिए, 4 इंडियन कॉमर्स के लिए और 2 सीट्स सिखों के लिए। यानी government of India act 1919 में मुस्लिम्स के साथ साथ सिखों और यूरोपियंस को भी सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया था। अब देखते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट के इलेक्टेड मेंबर्स को। यहाँ पर जनरल सीट्स थी 15, इसके अलावा 11 सीट्स मुस्लिम्स के लिए रिजर्व थी, 3 यूरोपियंस के लिए और 3 मेंबर्स चुनकर आते थे बॉम्बे, बंगाल और बर्मा के चैम्बर ऑफ कॉमर्स से, और एक सीट सिख कम्युनिटी के लिए रिजर्व की गई थी।
यानी टोटल इलेक्टेड सीट्स हुई 104 प्लस 33 यानी 137। और इन सीट्स में से यूरोपियंस के लिए 12 सीट्स रिजर्व थी। तो अगर हम देखें कि इंडिया के लोगों के लिए कितनी इलेक्टेड सीट्स थी, तो वो होगा total elected seats minus total elected Europeans की सीट्स, यानी 137 माइनस 12, ये हो गई 125। यानी इंडियंस के लिए टोटल 125 सीट्स पर चुनाव होना था सेंट्रल लेजिस्लेचर के लिए, और इनमें से 41 सीट्स पर मुस्लिम कैंडिडेट्स को चुना जाना था सेपरेट इलेक्टोरेट के थ्रू। यानी हम ये कह सकते हैं कि मुस्लिम्स के लिए 1/3 इंडियन सीट्स रिजर्व कर दी गई थी government of India act 1919 में, और ये भी तो वन ऑफ द डिमांड थी लखनऊ पैक्ट की, तो ये डिमांड भी पूरी हो गई। लेकिन लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल ऑफ स्टेट, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? एक्चुअली लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल ऑफ स्टेट, इन दोनों के फंक्शंस में किसी तरह का कोई डिफरेंस नहीं था एक्सेप्ट वन डिफरेंस, और वो डिफरेंस ये था कि लेजिस्लेटिव असेंबली के पास वोट सप्लाई की पावर थी और काउंसिल ऑफ स्टेट के पास ये पावर नहीं थी। वोट सप्लाई का मतलब क्या है? वोट सप्लाई का मतलब ये है कि लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स के पास ये पावर थी कि वो गवर्नमेंट के खर्चों के प्रपोजल्स पर एग्री या फिर डिसएग्री कर सकते हैं। और हाँ, अब क्या है कि किसी भी बिल को लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल ऑफ स्टेट दोनों से पास होना ज़रूरी था एक लॉ बनने के लिए। बट ये भी तो पॉसिबल है कि एक हाउस उस बिल को पास करने के लिए रेडी है बट दूसरा नहीं, यानी किसी तरह की कोई डेडलॉक की सिचुएशन हो सकती थी। तो ऐसे डेडलॉक्स को रिजॉल्व करने के लिए जॉइंट कमिटीज़, जॉइंट कॉन्फ्रेंसेज और जॉइंट सिटिंग्स का प्रोविज़न किया गया। तो ये तो हुए वो चेंजेस जो सेंट्रल लेजिस्लेचर में हुए। इस वीडियो के पार्ट 2 में हम प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के चेंजेस देखेंगे। Bookstawa चैनल पर हिस्ट्री और पॉलिटी के सारे टॉपिक्स को मैंने प्लेलिस्ट में ऐड कर दिया है और इन दोनों प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसी ही और videos को देखते रहने के लिए Bookstawa चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching Bookstawa.